हेलो एवरीवन, मैथमेटिक्स इस वीडियो लेक्चर में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे Subset, ठीक है। Subset जिसको हिंदी में बोलते हैं उपसमुच्चय, ठीक है। तो आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में जानेंगे Subset का डेफिनेशन और एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे आखिर Subset किसे बोलते हैं और Subset कब होता है। तो चलिए बिना टाइम नष्ट करते हुए हम लोग बढ़ते हैं अपने वीडियो लेक्चर की ओर। इसके पिछले वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया था सिंगलटन सेट के बारे में। तो हम लोग पढ़ रहे हैं Types of set, जिसमें हम लोग सेवन तो पढ़ चुके हैं और आज एट नंबर पढ़ेंगे Subset, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखेंगे डेफिनेशन Subset का, ठीक है। तो Subset का आखिर डेफिनेशन क्या होता है उसको हम लोग जानेंगे। लेट, तो यहाँ पे let A and B, let A and B two set, ठीक है। Let A and B two set such that, let A and B two set such that every element, every element, every element of set A is a element of set B, then we say that, then we say that A is subset of B. देखिए कह रहा है let A and B two set such that, जैसे कि माना ए और बी दो सेट है, जैसे कि सच दैट एवरी यानी कि प्रत्येक एलिमेंट, एलिमेंट यानी कि अवयव, प्रत्येक अवयव ऑफ सेट ए यानी कि प्रत्येक अवयव सेट ए का is a element of subset set B, sorry प्रत्येक एलिमेंट जो है सेट ए का जो है वो एलिमेंट होना चाहिए सेट बी का, ठीक है। Then we say that A is subset of B, तो हम कह सकते हैं कि ए जो है आपका यहाँ पे Subset होगा आपका बी का, ठीक है। It is denoted by, it is denoted by A subset B. अगर ए जो है आपका अगर Subset है, ए Subset है अगर बी का, ठीक है, तो उसको हम लोग ऐसे डिनोट करेंगे। ये सिंबल जो है आपका, ये सिंबल ऐसा करके और ऐसा, तो इसको हम लोग Subset का सिंबल बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे हमने डिफिनीशन जाना Subset किसे कहते हैं। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल हम लोग एग्जाम्पल की मदद से इसको और डीप में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग देखेंगे जैसे कि if A is a subset of B, ठीक है, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी बोल सकते हैं A is contained A is contained by B, ठीक है, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं B contain, B contains A, ठीक है, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं B content A, B content A, ठीक है। तो अगर इस टाइप का रहेगा, अगर A, if A is a subset of B, या फिर ऐसे हम लोग और का मतलब होता है या A is content by B, या फिर बी कंटेंट ए, या फिर B content A, B contains A और बी कंटेंट ए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इस टाइप का भी रहेगा, ठीक है, तो देन, देन यानी तब वी राइट, देन तब we write A subset B. अगर इसमें से कोई भी रहेगा, अगर इस टाइप का रह रहा है A is content by B, तो उसको हम लोग ए Subset बी बोल सकते हैं, ठीक है। तो मेन डिफिनेशन तो आपका ये होगा, जैसे कि अगर कोई सेट हम लोग दो लिए ए और बी, तो ए का टोटल एलिमेंट अगर बी में उपलब्ध है तो उसको हम लोग बोलेंगे ए Subset होगा बी का, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बी Subset होगा ए का, वहाँ पे अगर बी का भी एलिमेंट ए में उपलब्ध रहेगा तो उसको हम लोग बी Subset होगा ए का बोल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ए Subset हो जा रहा है अगर बी का, तो ज़रूरी नहीं है बी भी Subset होगा ए का, क्योंकि ए का तो टोटल एलिमेंट बी में होगा, ये ज़रूरी नहीं है कि बी का टोटल एलिमेंट ए में हो, ठीक है। अगर बी का भी टोटल एलिमेंट अगर ए में हो जा रहा है तो ए भी Subset होगा बी का और बी भी Subset होगा ए का। तो यहाँ पे Question के हिसाब से आपको समझना रहेगा, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे हमने इतना जाना, यहाँ पे फॉर एग्जांपल में हमने एक तरीका जाना, ठीक है। यहाँ पे हम लोग दूसरा तरीका यहाँ पे जानेंगे, ठीक है। यदि if A is, if A is not a subset of B, ठीक है, if A is not a subset of B, यानी कि ए जो है आपका बी का अगर Subset नहीं है, then we write, then we write A is not subset of B, ठीक है। यहाँ पे अगर ए जो है आपका अगर Subset नहीं हो रहा है बी का, तो उसको हम लोग इस टाइप से लिखेंगे, ठीक है। Subset होता है तो कैसे लिखते हैं, यहाँ पे लिखते हैं ए Subset हो गया बी का, ठीक है। लेकिन अगर ए Subset नहीं होगा बी को तो इसको हम लोग इससे काट देंगे। तो यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ जो ए है आपका Subset नहीं हो रहा है बी का, ठीक है। तो चलिए एक और एग्जांपल देखेंगे थर्ड नंबर। तो जैसा कि थर्ड में हम लोग ये समझेंगे, जैसा कि हमने बताया है अगर ए Subset हो जा रहा है बी का तो ज़रूरी नहीं है बी Subset होगा ए का, ठीक है, ये ज़रूरी नहीं है। तो ये तो हमने आपको डायरेक्टली बताया है, इसको हम लोग एग्जांपल के थ्रू आपको हम समझा दे रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे लेट ए मान लिया हमने, कोई यहाँ पे सेट मान लिया जैसे कि टू थ्री फोर, ठीक है। और यहाँ पे लेट हमने बी बराबर भी एक सेट मान लिया आपका one two three four six, यहाँ पे हमने दो सेट मान लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए तो subset हो जाएगा बी का। Subset का आपका नियम क्या कहता है, जो ए का जो टोटल एलिमेंट है बी में इन्वॉल्व होना चाहिए, यानी कि ए का एलिमेंट बी में शामिल होना चाहिए। तो यहाँ पे टू भी मिल जा रहा है, थ्री भी मिल जा रहा है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी फोर है और यहाँ भी फोर है, ठीक है। तो ए का टोटल एलिमेंट तो बी में इन्वॉल्व है, तो ए subset हो जाएगा बी का। बट यहाँ पे वन और यहाँ पे सिक्स, ये वन और सिक्स जो है आपका ए में नहीं है, तो इसीलिए बी जो होगा आपका subset नहीं होगा ए का। नियम जो आपका कह रहा है, जो subset होने के लिए जो फर्स्ट वाला है उसका टोटल एलिमेंट सेकंड वाले में इन्वॉल्व होना चाहिए, तब जाके आपका फर्स्ट वाला सेकंड वाला का subset होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग बी का, बी को subset कराना है ए का, यहाँ पे जो नीचे वाला है बी को subset कराना है ए का, तो बी का भी एलिमेंट ए में होना चाहिए, तब जाके बी subset होगा ए का। तो बी का एलिमेंट ए में नहीं है तो यहाँ पे subset नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल हम लेंगे, जैसे कि यहाँ पे ए इज इक्वल टू हमने मान लिया वन टू, ठीक है, और बी इज इक्वल टू भी हमने मान लिया वन टू। तो ए का एलिमेंट भी बी में इन्वॉल्व है और बी का एलिमेंट भी ए में एलिमेंट इन्वॉल्व है, ठीक है। तो यहाँ पे ए subset हो जाएगा बी का और बी भी subset हो जाएगा ए का। तो यहाँ पे जो है दोनों एक दूसरे का subset हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक नोट लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एक नोट लिख सकते हैं समझने के लिए। यहाँ पे every, every element, every element of A is a element, every element of A is a element of B, then A subset of B. आप इसको नोट्स के रूप में लिख सकते हैं हमेशा याद रखने के लिए। एवरी एलिमेंट ऑफ ए यानी ए का प्रत्येक element is a element of B, B का एलिमेंट हो जा रहा है तो आपका ए subset हो जाएगा बी का, ठीक है। तो इसको हम लोग नोट्स के थ्रू एक लिख लिए हैं। यहाँ पे थोड़ा और डीप हम लोग समझेंगे, जैसे कि माना कोई एक्स है जो कि बिलोंग कर रहा है आपका ए से, ठीक है, विच इम्प्लाई, विच इम्प्लाई, ठीक है, यही एक्स आपका बिलोंग कर जाए बी से। यहाँ पे कोई एक्स है, कोई उसका वैल्यू है जो कि बिलोंग कर रहा है ए से, और वही विच इम्प्लाई वही एक्स जो है आपका बिलोंग कर जाए बी से, ठीक है। देन, देन हम लिख सकते हैं तब ए जो है subset हो जाएगा बी का, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर ए subset हो जाए बी का, देन, ठीक है, X belong to A which imply X belong to B होगा, तभी जाके ए subset होगा बी का। तो इसको हम लोग ऐसे लिखें या फिर ऐसे लिखें, तो इसको आप लोग अंडरलाइन करके इसको ऐसे लिख सकते हैं आप, इसको हमेशा याद करने के लिए। अगर x जो है बिलोंग कर जाए ए से विच इम्प्लाई x belong कर जाए बी से, ये जो x है ए से भी बिलोंग कर जाए और बी से भी बिलोंग कर जाए, तो देन हम कह सकते हैं ए जो है आपका subset हो जाएगा बी का। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्लियर आपको समझ में आ जाना चाहिए। और यहाँ पे एक नोट और, यहाँ पे नोट नंबर आपका वन हो गया और यहाँ पे नोट नंबर टू, एक नोट और यहाँ पे हम लोग जानेंगे every, every element, every element of A is a element, element of B and every element, every element of B is a element of A, ठीक है, then A is equal to B। हमने आपको पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था यदि every element of A is a element of B and every element of B is a element of A, यानी कि ए का एवरी एलिमेंट ऑफ बी का हो जाए और बी का एवरी एलिमेंट ए का हो जाए, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं A is equal to B। ठीक है, हमने इक्वल सेट में इसको बताया था। तो देखिए अगर ए इक्वल हो जाए बी के तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ए subset हो जाएगा बी का और बी भी subset हो जाएगा आपका ए का। ठीक है, तो अगर ए इक्वल हो जाए बी के तो ए भी subset हो जाएगा बी का और बी भी subset हो जाएगा ए का। ठीक है, तो अगर ए subset हो जाए बी का और बी भी subset हो जाए ए का, तो इसको भी हम लिख सकते हैं ए बी के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, अगर ए इक्वल होगा बी के तभी आपका ए subset होगा बी का और बी भी subset होगा ए का। ठीक है, तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने जाना subset के बारे में। अगर फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जानेंगे प्रॉपर subset, सुपर subset जितना भी है उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो आज के वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।